नमस्कार दोस्तों, कोरोना से संबंधित ये दूसरी वीडियो है। चीन में मात्र 15 सेकंड में कोरोना वायरस से संक्रमित हुआ एक व्यक्ति। चीन के स्वास्थ्य अधिकारियों ने बताया कि मरीज नंबर 5 ने खुद को बचाने के लिए मास्क नहीं लगा रखा था। अधिकारी अब तक यह पता लगा रहे हैं कि मरीज नंबर 5 कहां का रहने वाला है और पिछले सप्ताह वह किन किन लोगों के संपर्क में आया है। बताया जा रहा है कि तटीय शहर निंगबो का रहने वाला था। दक्षिण पूर्व चीन में एक व्यक्ति को मात्र 15 सेकंड में कोरोना वायरस ने संक्रमित कर दिया। ये व्यक्ति एक बाजार में एक संक्रमित महिला के पास 15 सेकंड के लिए खड़ा हुआ था और इस जानलेवा बीमारी के चपेट में आ गया। कोरोना प्रभावित व्यक्ति की पहचान नंबर 5 मरीज हुई है। जिगम्बई के स्वास्थ्य अधिकारियों ने बताया कि मरीज सुआंगडोंगफेंग बाजार में मरीज नंबर 2 के पास खड़ा था। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई थी। इस बीच चीन ने कहा कि इस बीमारी से अब तक कुल 564 लोगों की मौत हुई है। अधिकारियों ने बताया कि बीमारी से पीड़ित हजारों मरीज के इलाज के लिए दूसरे अस्पताल का काम पूरा कर लिया गया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य आयोग ने बताया कि कोरोना वायरस के संक्रमण में कुल 564 लोगों की मौत हुई है। 31 प्रांत स्तरीय क्षेत्रों में संक्रमण के 28,000 मामलों की पुष्टि हुई है। आलम यह है कि चीन में मरीजों के बेड और अन्य चिकित्सा सामानों की भारी कमी हो गई है। वुहान में 8,000 मरीजों को 28 अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। वुहान के सभी अस्पताल को मिलाकर केवल 8,254 बेड हैं। इसके अलावा चिकित्सा उपकरणों की भी भारी कमी हो गई है। वायरस के प्रसार को रोकने के लिए सरकार ने हुबई प्रांत और उसके आसपास के प्रांत में यात्रा पर कड़ा प्रतिबंध लगा रखा है। अधिकारियों की कोशिश है कि वायरस के प्रसार को धीमा किया जा सके, इसलिए लोगों को घरों से बाहर जाने से रोका जा रहा है। आने वाले दिनों में ये वायरस और भी भयावह हो जाएगा, तो हमें सावधान रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी और कौन सी जानकारी चाहिए, कृपया कमेंट में ज़रूर लिखें।